सो ये ग्रीड जो है ना, ये कंटिन्यूसली एक ट्रेडर को अफेक्ट करती है। अगर ट्रेड आपके फेवर में जा रहा है तो भी आप डर सकते हो कभी कभी कि अरे यार ये कभी लॉस हो गया तो। FOMO is way older than social media. ये दो तरीके के जो फियर है ना, इनको मास्टर करना ज़रूरी है। Options trading is one of the difficult profession to be in and I tell you why. Human mind बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है, हम हर तरीके से सोचते हैं, हमारे अंदर बहुत सारे emotions हैं और जब कभी भी हमें फास्ट डिसीजंस लेने होते हैं तब ये सारे emotions प्ले में आ जाते हैं। So there are six prominent emotions that a trader and maybe the options trader has to master. अगर हमने ये छह emotions को अच्छे से मास्टर कर लिया तो ऑप्शंस ट्रेडिंग काफ़ी ईजी हो सकती है। But to start with, human mind इतना कॉम्प्लेक्स है कि वो हर सिचुएशन को अलग तरीके से एनालाइज करता है और उस सिचुएशंस के अकॉर्डिंग एक emotions को इंस्टिल करता रहता है। अगर ट्रेड आपके फेवर में जा रहा है तो भी आप डर सकते हो कभी कभी कि अरे यार ये कभी लॉस हो गया तो, या अभी जो प्रॉफिट में लॉस में आ गया तो, स्टॉप लॉस ट्रिगर हो गया तो, या कोई लूजिंग ट्रेड है और वो लॉस होते जा रहा है और आप और ज़्यादा आपको लूजिंग ट्रेड को स्क्वायर ऑफ नहीं करना है and you try to become comfortable holding that trade even if you know that the position is not right. तो ह्यूमन माइंड काफ़ी कॉम्प्लेक्स तरीके से काम करता है, बट अगर हमें एक ऑब्जेक्टिविटी लानी है हमारे ट्रेडिंग में तो हमें ये छह तरीके के emotions को पहले समझना है और उनको मास्टर करने की कोशिश करनी है। तो सबसे पहला इमोशन है fear. Whenever you trade the markets there is always a fear, fear of losing, fear of gaining also. So I tell you how. जब कभी भी आप मार्केट में पोजीशन बिल्ड करते हो, आपने पोजीशन बिल्ड कर ली है, पोजीशन आपके फेवर में आ रही है, तभी भी आप डर रहे हो, अरे क्या पता ये लॉस में चला गया तो, स्टॉप लॉस ट्रिगर हो गया तो, अभी जो प्रॉफिट्स हैं वो चले गए तो, there is fear in you. अगला फियर ये है कि आप आपने ट्रेड अच्छे से एनालाइज कर लिया है, आपने पोजीशन को अच्छे से इवैल्यूएट कर लिया है कि हाँ ये सही रिस्क रिवॉर्ड में है, but you are fear, you have a fear that you are not able to take that trade. ये भी एक तरीके का डर है। एक डर ये है कि आपने पोजीशन ले ली, अब वो लॉस में चली गई तो। एक डर ये है कि आप ट्रेड लेने से ही डर रहे हो। ये दो तरीके के जो फियर है ना, इनको मास्टर करना ज़रूरी है। इससे ज़्यादा एक और चीज़ हमें ये ध्यान में रखनी है कि जब आप एक लूजिंग ट्रेड में हो तभी भी हम डर रहे हैं कि क्या पता हमने पोजीशन स्क्वायर ऑफ कर ली और वापस से ये बाउंस स्टॉक बाउंस करने लग गया तो। So there is lot of fear and that can be only solved if you have objectivity in the analysis. अगला इमोशन है वो है ग्रीड।
हम जब भी मार्केट्स में पार्टिसिपेट करते हैं, एक ट्रेड में पार्टिसिपेट करते हैं और आप अभी सीख रहे हो, तो हमेशा एक ग्रीड रहता है कि ये पैटर्न बन गया, अब इसका टारगेट ही अगर ये अचीव हो गया तो ये प्रॉफिट होगा, राइट। और हम उससे पहले हमारे दिमाग में एक अच्छी ब्यूटीफुल स्टोरी बिल्ड करनी शुरू कर देते हैं अराउंड दैट प्रॉफिट्स, और हमारे में वो ग्रीड आता रहता है and we are not able to execute the trade properly. In fact अगर वो ट्रेड स्टॉप लॉस के तरफ जाने लग जाए तो भी हम अच्छे से उसे ट्रेड नहीं कर पाते। So greed is something that we have to master. कि अगर आपका एक स्टॉक है, आपने इसमें मान लिया कि इसमें मुझे तीन या चार परसेंट की मूव कैप्चर करनी थी एक स्विंग पोजीशन के लिए, और आपकी वो पोजीशन, वो टारगेट ट्रिगर भी हो गए, बट आप पोजीशन स्क्वायर ऑफ नहीं कर रहे हो, ये मानते हुए कि शायद क्या पता और तीन चार परसेंट ऊपर चला जाए तो मुझे और बने रहना है। सो ये ग्रीड जो है ना, ये कंटिन्यूसली एक ट्रेडर को अफेक्ट करती है। It always pushes us to push our targets. तो आपका टारगेट जो है वो वेरिएबल हो जाता है, then there is more greed instilled in the trade, right. So that's the second emotion that we have to master. The third emotion is hope. जब कभी भी ट्रेड गलत चला जाता है, थोड़ा सा अपने पोजीशन अच्छे से इवैल्यूएट किए, सब कुछ सही है, सेंटिमेंट सही है, आपने सब कुछ इवैल्यूएट अच्छे से किया, ट्रेड आपने ले लिया, उसके बाद वो ट्रेड जो है वो कुछ तो गड़बड़ करता है और आपके स्टॉप लॉस के पास में आ जाता है। इनफैक्ट उसने स्टॉप लॉस भी ट्रिगर कर दिए, but you are still holding on to that trade कि क्या पता अब चलना शुरू कर जाए, आपके डायरेक्शन में आ जाएगा। And you try to instil lot of hope in your trade कि ये वापस से आपके डायरेक्शन में आना शुरू हो जाएगा। ये जनरली होप जो है वो लूजिंग trades में आता है। And there is a very minute difference between stock trading और maybe options trading and gambling. Gambling में होपलेस होप होती है, so there is no logic in that hope when you gamble. But when you trade markets, when you trade options, when you trade stocks, you have a very logical approach to market कि ये पैटर्न बना है, ये पैटर्न जब ट्रिगर होगा तब हमें इधर लॉन्ग करना है या इधर शॉर्ट करना है, और जब कभी भी ये पैटर्न जब नेगेट होगा, इसका एक लेवल है, ये लेवल के नीचे आ जाएगा तो ये पैटर्न जो है वो नेगेट हो जाएगा। So we have a very logical approach when you when when we look at markets. So there is a very thin line between gambling and stock trading कि हमारे में होप होना ज़रूरी है क्योंकि hope is very positive emotion, but इसके साथ साथ हमें ये भी समझना है कि क्या वो होप के पीछे लॉजिक है। अगर लॉजिक है तो वो होप सही है, बट अगर उसमें लॉजिक नहीं है then you are gambling in the markets. So whenever we trade options, we have to understand that there is no hope at, and if there is a hope, you are aligned in the right direction of the markets, you are aligned in the right direction of your trade. तो होप होना बहुत ज़रूरी है, बट होप के साथ उसमें लॉजिक भी होना उतना ही ज़्यादा ज़रूरी है।
Before we move ahead, I'd like to share something with you. It is a known fact that 95% of traders fail in the markets, but very few talk about the 5% that are successful. Our course on trading psychology and risk management curated by Mr. Kirubakaran Rajendran is all about having the right mindset to succeed in the markets and the importance of risk management. Check out the link to it in the description box below.
The fourth emotion is regret. हम जब कभी भी ट्रेड लेते हैं, और मैं जनरली इसमें ये कहता हूँ कि स्टॉक मार्केट्स में it is always regrets, the journey in markets always has regrets. अगर आपने एक पोजीशन बिल्ड कर लिया, ऑप्शंस में आपने ट्रेड कर लिया, चाहे आपने फॉर एग्जांपल आपने 100 में वो एक, एक स्टॉक एक ऑप्शंस को बाय किया, फॉर एग्जांपल निफ्टी के ऑप्शंस को एट द मनी ऑप्शन को आपने बाय किया जो अभी ट्रेड कर रहा है 100 पे, आपका टारगेट था 130 पे आपको स्क्वायर ऑफ करना है, वो 130 पे आ जाता है, आप उसको स्क्वायर ऑफ नहीं करते और वो आके फिर नीचे आ जाता है और वो आपका स्टॉप लॉस ट्रिगर कर देता है, तो भी आपको लगने लगता है कि शायद वो इतना टारगेट के नज़दीक था, स्क्वायर ऑफ कर लेना चाहिए था। या अगर कभी भी आपने 100 पे पार्टिसिपेट किया, 130 आपका टारगेट था, 130 अचीव भी हो गया, आपने पोजीशन स्क्वायर ऑफ कर ली, उसके बाद वो ऑप्शन 200 हो गया, डबल हो गया वहाँ से, पॉसिबल है, तो भी हमारे में अंदर रिग्रेट आ जाता है कि यार अगर होल्ड कर रहे होते तो 200 पे स्क्वायर ऑफ कर लेते तो प्रॉफिट ज़्यादा हो जाता। तो ये रिग्रेट है ना, ये हमेशा मार्केट में रहेगा कि आपने अगर टारगेट के नज़दीक आया, आपने स्क्वायर ऑफ नहीं किया, फिर वो स्टॉप लॉस ट्रिगर कर रहे हैं तो भी रिग्रेट है कि अरे यार कर लिया होता स्क्वायर ऑफ तो। या अगर उसने आपने स्क्वायर ऑफ कर लिया उसके बाद और ऊपर चला गया तभी भी रिग्रेट रहेगा कि यार होल्ड करते तो अच्छा होता। तो ये रिग्रेट को कंट्रोल करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, और वो तभी कंट्रोल हो सकता है अगर आपका ट्रेडिंग सिस्टम ऑब्जेक्टिवली डिसाइडेड है, आपने वो डिज़ाइन किया है कि यहाँ पे एंटर करेंगे, यहाँ पे एग्जिट करेंगे, नो मैटर व्हाट, अगर उसके ऊपर भी चला जाए तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, फिर से पैटर्न बनेगा, फिर से पार्टिसिपेट करेंगे। क्योंकि अगर आपने एक ट्रेड सेटअप बनाया तो उसका एक रूल रेगुलेशन से आपने टारगेट डिसाइड किया होगा, उसका स्टॉप लॉस भी वैसे ही डिसाइड किया होगा, क्योंकि उसमें रैंडमनेस नहीं होगी, क्योंकि ट्रेड प्लान है, एक ट्रेडिंग सिस्टम है, तो फिर वो रैंडमनेस तो उसके अंदर की निकल जाएगी। So if we follow a trade system and a trade plan, तो ये ग्रीड को कंट्रोल किया जा सकता है। The fifth emotion is FOMO, fear of missing out. हम ट्रेड लेते हैं और ट्रेड में वो ब्रेकआउट आ चुका है, ट्रेड वो चलना शुरू हो गया है, आपके डायरेक्शन में भी वो जो ब्रेकआउट है उस डायरेक्शन में चलना शुरू हो गया और अब आप देख रहे हो और वो उसमें आपको ये लग रहा है कि अरे यार ट्रेड मिस हो गया, मैं अभी इसके अंदर एंटर करता हूँ, अभी पार्टिसिपेट करता हूँ। और ये पार्टिसिपेट करने के गड़बड़ में आपका रिस्क टू रिवॉर्ड आप चेक नहीं कर पाते हो, स्टॉप लॉस बहुत नीचे है, आपने पार्टिसिपेट अलग लेवल पे किया है, risk reward is on toss. FOMO is way older than social media.
ये जो फोमो वर्ड है ये सोशल मीडिया के एरा में पॉपुलर हुआ है, बट ये बहुत पुराना इमोशन है। इट्स इन सोशल एंग्जाइटी, क्योंकि आप लोगों को देखते हो कि लोग प्रॉफिट बना रहे हैं, ये स्टॉक में लोगों ने पार्टिसिपेट किया है, उनका प्रॉफिट बन रहा है, फिर आपको लगता है अरे यार मुझे भी पार्टिसिपेट करना था, ये ऑप्शन ट्रेड सब लोग कर रहे हैं तो मुझे भी करना है। तो ये फोमो में हम बहुत सारे गलत डिसीजंस ले लेते हैं। There is no objectivity in our self to approach to markets, इसलिए ये फोमो इंस्टिल हो जाता है। अगर रूल बेस्ड सिस्टम है तो ये फोमो आएगा ही नहीं, क्योंकि आपको ये लगेगा कि मेरे सेटअप के हिसाब से आएगा तो पार्टिसिपेट करेंगे, नहीं आएगा तो नहीं करेंगे, फिर चाहे बाकी सब लोग क्या ही कर रहे हैं, क्या फ़र्क पड़ता है। सो फोमो में चेक रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। The sixth emotion is ego. जब हमारे काफ़ी सारे ट्रेड सही हो जाते हैं, फिर हमें लगने लगता है कि यार मार्केट्स में स्टेप बाय स्टेप, हर level by level, support, resistance, सारे पैटर्न्स मुझे सब कुछ समझ में आ रहा है। And that's the point where we tend to make mistakes. हम वो गलतियां करते हैं जो शायद हमने इमेजिन भी नहीं की हो, क्योंकि इतना ईगो ब्रीड होना शुरू हो जाता है कि हम जो न्यूएंसेस ऑफ ट्रेडिंग सिस्टम है, हमारी हमारी जो चेकलिस्ट है वो हम फॉलो करनी छोड़ देते हैं और हम अपने हिसाब से अपने हाथ में पूरा कंट्रोल ले लेते हैं और सिस्टम को ड्राइव नहीं करने देते। यहाँ पे गलतियाँ हो जाती हैं। So ego is the sixth emotion. अगर वो ट्रेडिंग में आ रहा है, then the best way to combat is to take a one day holiday. एक दिन आप ट्रेड ना करो, रिलैक्स करो and let your emotion of ego go away. और आपको ये समझ में आना शुरू हो जाए कि मार्केट्स अपने हिसाब से चलते हैं, हमें सिर्फ अलाइन होना है जिस जिस तरीके से, जिस डायरेक्शन में मार्केट्स जा रहे हैं। सो ये छह तरीके, ये जो छह emotions हैं, अगर इनको अगर हमने कंट्रोल कर लिया तो बहुत ज़्यादा as a trader, as an options trader life आसान हो जाती है। तो सबसे पहली शुरुआत होती है कि एटलीस्ट हम ये ये emotions के बारे में समझें। इनको कॉम्बैट करना तो नेक्स्ट स्टेप है, बट पहले हम समझे तो सही कितने तरीके के emotions हैं जो फैक्टर हो रहे हैं हमारे ट्रेडिंग में। सो ये छह emotions को सॉल्व करने का एक ऑब्जेक्टिव तरीका ये है कि हमारा एक ट्रेड प्लान बने, हमारा एक ट्रेडिंग सिस्टम हो कि जिसमें हमारे में पैटर्न फिक्स्ड है कि ये पैटर्न बनेगा, ये पैटर्न जब बनेगा तब पार्टिसिपेट करेंगे, उसके साथ में मार्केट की ये एनवायरनमेंट होगा और उसमें ये पैटर्न बनेगा तो काफ़ी अच्छे तरीके से हम पार्टिसिपेट करेंगे। इसके साथ में ये पैटर्न का एक रिस्क रिवॉर्ड होगा, ये रिस्क रिवॉर्ड अगर फेवरेबल होगा तो ट्रेड लेंगे, अगर फेवरेबल नहीं है तो ट्रेड को अवॉइड करेंगे। फिर हम हमारे अंदर फोमो नहीं आने देंगे, क्योंकि अगर रिस्क हमारे चेक में नहीं है तो we should be okay leaving some trades. So it is always said कि you can not have the entire pie of the market, कुछ तो आपको टेबल पे छोड़ना पड़ेगा। तो अगर रिस्क रिवॉर्ड में अगर आपका कोई ट्रेड नहीं बैठ रहा है तो आपको वो ट्रेड अवॉइड करना पड़ेगा। So that is the first check of FOMO कि चाहे वो ट्रेड चल भी सकता है, हमें नहीं पता, क्योंकि हर मार्केट्स में हर एक सेटअप की एक प्रोबेबिलिटी है, वो ट्रेड चल भी सकता है, बट आपको अपने आप को रोकना है, ये मानते हुए, ये समझते हुए, ये समझाना है अपने आप को कि रिस्क रिवॉर्ड फेवरेबल नहीं था इसलिए हम ट्रेड नहीं ले रहे।
So the best way to combat all this emotions is to have a very robust trading system and to follow it. अगर आप ये सिस्टम को, आपकी ट्रेडिंग सिस्टम को बनाया हुआ अगर आप फॉलो कर पा रहे हो, then that's the way to combat all the emotions that we have as an trader. और जब हम ऑप्शंस ट्रेडिंग करते हैं तो ये छः इमोशंस इतना पीक पे होते हैं। अगर आप ऑप्शंस बाइंग कर रहे हो तो और ज़्यादा पीक पे होते हैं, क्योंकि ऑप्शन प्रीमियम इतना फास्ट फ्लक्चुएट हो रहे होते हैं कि हमारे ऊपर वो कंट्रोल नहीं रहता है। हर तरीके के इमोशंस आते हैं क्योंकि वो ऑप्शंस बहुत जल्दी ब्रेकआउट देने वाले हैं, उसके बाद वो ऑप्शन का प्राइस बहुत जल्दी फास्ट मूव करेगा तो फोमो आ जाता है, साथ में ग्रीड आ रहा होता है, डर भी लग रहा होता है कि ट्रेड में पार्टिसिपेट करेंगे शायद गलत हो गया तो। And everything can be kept in check if we have a very robust trading system. So try to build a very robust trading system with the knowledge that is available. Upsurge एक बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत नॉलेजेबल प्लेटफॉर्म है कि जहाँ पे हर कॉन्सेप्ट पे कोर्सेज बने हुए हैं। अगर आपको technical analysis सीखना है देन ज्योति बुढ़िया मैडम का एक कोर्स है जो आप चेक कर सकते हैं। Then there is a dedicated course on options which Shiva has recorded. There is my course on price action option trading strategy जो upsurge पे लिस्टेड है। तो ये सारे कोर्सेज को आप इवेल्युएट कर सकते हो, चेक कर सकते हो, and based on it, based on the learnings that you find from this courses, you can create your own trading setup that goes exactly in tune with your trading psychology, with your mindset. अगर आप बहुत फास्ट डिसीजन लेते हैं तो आप ट्रेडिंग सिस्टम वैसा बनाओ कि जिसमें आपको बहुत फास्ट डिसीजन लेके आप ट्रेड में राइड कर रहे हो, which is a very good mindset for scalping. अगर आप बहुत ज़्यादा फास्ट ट्रेड नहीं करना चाहते हो, आप बहुत ज़्यादा क्विक इन एंड आउट नहीं कर सकते हो, आपको टाइम चाहिए, तो आप इंट्राडे के ट्रेडिंग सेटअप्स देख सकते हो या पोजिशनल ट्रेडिंग सेटअप्स देख सकते हो, जिसमें आप पोजीशन बिल्ड करके आप कुछ दिनों तक, कुछ महीनों तक उसको होल्ड कर रहे हो, which requires lesser time in the markets. Whereas research के लिए अपना टाइम लगता ही है, बट ड्यूरिंग द ट्रेड आपका टाइम उसमें कम लगेगा क्योंकि आप पोजिशनली एक ट्रेड में हो, तो आपने ट्रेड लेने से पहले सब कुछ इवेल्युएट कर लिया, now you are holding to that position with your stop losses. So if you don't have much time into the market that you can not give more screen time, तो आप स्विंग एंड पोजिशनल सेटअप्स बना सकते हो। And everything can be done if you have a very good in depth knowledge of the subject that you will find it on Upsurge platform. So that's it from this video, and I'll see you in my next video.